हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और धमाकेदार वीडियो में। फ्रेंड्स, मैं सचिन आज़ाद और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Sachindailytech. Friend, आज की वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है बिकॉज हम आज की वीडियो में जानेंगे कि अपने Bank ka Swift code kaise pata kare. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जानते हैं कि स्विफ्ट कोड होता क्या है। तो फ्रेंड्स, स्विफ्ट कोड एक ऐसा कोड है जिसकी हेल्प से हम फॉरेन करेंसी को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो फ्रेंड, इसकी ज़रूरत हमें तब पड़ती है जब हमारा यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज मोनेटाइज हो जाता है, तो उसका रेवेन्यू हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के लिए हमें इस कोड की ज़रूरत पड़ती है। और फ्रेंड, अब तो इंस्टाग्राम पर भी मोनेटाइज का ऑप्शन आ गया है, वहाँ पर भी गिफ्ट, सब्सक्रिप्शन और रील बोनस के जरिए अर्निंग हो रही है। तो इस अर्निंग को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के लिए हमें इस कोड की ज़रूरत पड़ती है। फ्रेंड, इसके बिना हमारे यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज में जो भी रेवेन्यू जनरेट होता है वो गूगल एडसेंस के जरिए जनरेट होता है। तो फ्रेंड, उसको हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के लिए हमें इस स्विफ्ट कोड की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि उसकी करेंसी यूएस डॉलर में होती है जो अमेरिकन करेंसी है। तो फ्रेंड्स, उस करेंसी को अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के लिए हमें स्विफ्ट कोड की ज़रूरत पड़ती है। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे कि अपने Kisi Bhi Bank के अकाउंट का Swift Code kaise pata kare. फ्रेंड, आज की वीडियो में हम दो तरीके से जानेंगे कि स्विफ्ट कोड का पता कैसे लगाया जा सकता है। फ्रेंड, पहला तरीका है कि हमें अपने बैंक मैनेजर के पास जाना है और उनको बता देना है कि ऐसे ऐसे मैं यूट्यूबर हूँ या इंस्टाग्राम क्रिएटर हूँ और मेरा पेज मोनेटाइज हो गया है, तो मुझे वहाँ से अर्निंग हो रही है, तो उस पैसे को निकालने के लिए मुझे स्विफ्ट कोड की ज़रूरत पड़ रही है, तो सर प्लीज़ मुझे Bank ka Swift code बता दीजिए। अगर बैंक मैनेजर आपसे कन्विंस हो जाता है तो आपको स्विफ्ट कोड बता देगा, और फ्रेंड अगर वह नहीं बताता है तो हम फार्मूला नंबर दो का यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड, सबसे पहले हमें अपने बैंक मैनेजर या किसी भी बैंक एम्प्लॉय से पूछना है कि अपनी बैंक का मेन ब्रांच कहाँ है, या आप इसे गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं कि अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम डाल के कि उसका मेन ब्रांच कहाँ है, तो वो आपको वहाँ से बता देगा। तो फ्रेंड, इतना करने के बाद अब आपको अपने फ़ोन में गूगल ओपन करना है। तो हम अपने फ़ोन में गूगल ओपन करते हैं। फ्रेंड, गूगल ओपन करने के बाद वो हमें सर्च करना है यहाँ पर स्विफ्ट कोड फाइंडर। तो फ्रेंड, मैंने यहाँ पर सर्च किया हुआ है, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। तो फ्रेंड, आप देख रहे होंगे कई वेबसाइट खुल गई हैं। तो फ्रेंड, हमें सबसे ऊपर वेबसाइट दिख रही होगी Swift code find search and finder tools, हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ इंटरफेस आएगा, तो हमें थोड़ा ऊपर स्क्रॉल डाउन करना है और आपको ऊपर ऑप्शन दिख रहा होगा सिलेक्ट कंट्री। हमें यहाँ पर अपनी कंट्री सिलेक्ट कर लेनी है। तो अपनी इंडिया, तो यहाँ से हम इंडिया सर्च करते हैं। फ्रेंड, यहाँ से इंडिया ही हमें इस पर क्लिक करना है। फ्रेंड, अब आपको नीचे ऑप्शन दिख रहा है सेलेक्ट ए बैंक, तो आपकी जो भी बैंक हो आप यहाँ से उसे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं अपनी सर्च करता हूँ। तो फ्रेंड, मेरे ऊपर आ गया bank of India. Friend, bank of India search करने के बाद अब आपको अपनी सिटी सेलेक्ट करनी है जहाँ आपकी मेन ब्रांच हो। तो आपको ये अपने बैंक मैनेजर से पूछ लेना है कि आपकी मेन ब्रांच कहाँ पर है। यहाँ से आगरा सेलेक्ट करता हूँ। फ्रेंड, इतना सेलेक्ट करने के बाद अब आपको इस पर क्लिक करना है। तो फ्रेंड, आपके सामने ये तीन स्विफ्ट कोड आ जाएंगे, तो आपको सबसे ऊपर वाले पर क्लिक करना है। फ्रेंड, इतना क्लिक करने के बाद अब आपके सामने ये वाला ऑप्शन आ गया है। तो नीचे आपको ऑप्शन दिख रहा होगा Swift code, bank name and address. तो फ्रेंड, आपको यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लेना है, यहाँ पर इन तीनों को कॉपी कर लेना है। तो फ्रेंड, मैं यहाँ से इसे इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ।
और फ्रेंड इनको कॉपी भी कर लेता हूँ। फ्रेंड इतना करने के बाद अब आपको यहाँ से बैक हो जाना है और फ्रेंड आपको जहाँ भी Swift Code डालना है आप वहाँ पर डाल सकते हैं, लाइक यूट्यूब पर, फेसबुक पर और इंस्टाग्राम पर। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल Sachindailytech को सब्सक्राइब करना ना भूलें।